चलिए स्वागत करते हैं आपका आपके अपने परिवार Unacademy पर, और हम और आपका सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म Unacademy में आपका स्वागत करते हैं। और सभी को गुड मॉर्निंग है बच्चे, जितने बच्चे लाइव हैं, पप्पू जी, पप्पू जी को गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग बच्चे सभी को, सभी को गुड मॉर्निंग मेरी साइड से। चलिए तो आज की क्लास को शुरू करते हैं और एक गुड नोट पे चलिए ध्यान देंगे सभी बच्चे। चलिए बच्चे, चलिए ध्यान देंगे। चलिए गुड मॉर्निंग सभी को। तो आज की क्लास को शुरू करते हैं। स्टार्ट होगी, यहाँ पे आई नहीं। चलिए तो बच्चे, तो हमारा क्या है भाई, पहला थॉट देखते हैं। क्या है सर आज का थॉट। आज के थॉट से आज की क्लास को शुरुआत करते हैं और सर ध्यान देंगे। क्या है सर आज का थॉट, सर ध्यान देंगे। कुछ ज्यादा ही ख्वाहिशें नहीं है जिंदगी तुझसे, कुछ ज्यादा ही ख्वाहिशें नहीं है जिंदगी तुझसे, बस मेरा अगला कदम पिछले कदम से बेहतर हो। सर चलिए इसी थॉट से शुरू करते हैं आज की क्लास को। क्या है सर थॉट हमारा आज का, कि क्या कुछ ज्यादा ख्वाहिशें नहीं है तुझसे जिंदगी, पर हम मेरा अगला कदम क्या सर पिछले कदम से बेहतर हो। मतलब क्या, हम जब जब आगे बढ़ें पहले से बेहतर करें, पहले से कुछ अच्छा करें, पहले से बेहतर करें, हम कुछ ऐसा करें हर अपने अगले कदम पर। हमारा पिछला कदम जो हो सर वो क्या हो सर, वो उससे बेहतर हमारा जो हो सर वो अगला कदम हो। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को और बात करते हैं। सर आपका Unacademy लेकर आया है टॉप एजुकेटर टॉप बैचेस, जो कि कब से शुरू हो रहे हैं सर, जो कि आपके 16 जून से शुरू हो रहे हैं। 16 जून से शुरू होने वाले बैचेस में जल्दी जल्दी एनरोल हो जाएंगे और क्या सर, और अपने सिलेक्शन को कंफर्म करेंगे। सर आपका जो एसएससी के बेस्ट प्लेटफॉर्म के लिए बेस्ट प्रिपरेशन सर, 30 से अधिक अनलिमिटेड एक्सेस सर, 30 से ज्यादा हर बैचेस एवरी वीक, 300 से क्लासेस रोजाना आपको मिलेंगे, 70 से ज्यादा एजुकेटर्स आपके साथ जुड़ेंगे, 40,000 घंटे से ज्यादा का रिकॉर्डेड कंटेंट मिलेगा, 20,000 से ज्यादा प्रैक्टिस क्वेश्चन मिलेंगे और 90% से ज्यादा बच्चों का ट्रस्ट है क्या सर आपका Unacademy. Priya Rana good morning sir, good morning बच्चे। आइए ध्यान देंगे अगला क्या आपका टीम फिनिक्स एसएससी सीजीएल और सीएचएसएल 2021 एग्जाम्स को लेके आया है, जो कि क्या सर 16 जून से शुरू हो रहा है। इन बैचेस की ये खासियत है सर, क्या ये हिंदी में पढ़ाया जाएगा और इंग्लिश में आपको नोट्स प्रोवाइड कराए जाएंगे, 400 से अधिक घंटे आपको पढ़ाए जाएंगे। और क्या sir cover full syllabus for SSC CGL exam. Sir SSC CGL exam का पूरा पूरा सिलेबस भी कवर अप कराया जाएगा। सर ड्यूरेशन क्या होगी, 9 महीने क्या होगा सर, अनलिमिटेड एक्सेस होगा, वीकली क्विज और मॉक टेस्ट होंगे और डाउट क्लियरिंग सेशन होंगे सर। और अगर बात की जाए सर क्या है सर, और अगर बात की आपका सफलता बैच है, संकल्प 1000 प्लस सिलेक्शन बैच सबसे बेस्ट बैच है सर, क्योंकि सर हमारा संकल्प है क्या सर हम आपको 1000 से अधिक सिलेक्शन एक बैच से निकाल कर दिखाएं। और सर ये कब से शुरू है सर? तो यह आपका 16 जून से शुरू है सर। चलिए अगर अगली बात की जाए तो सर आपके बेस्ट लाइनअप स्टार्ट 16 जून से शुरू है सर, जो कि क्या sir wifi batch SSC MTS, wifi batch SSC GD, final punch SSC MTS, जिसमें आपके कुछ टॉप एजुकेटर्स आपके साथ जुड़ेंगे। अगर अगली बात की जाए सर कैसे हम क्रैक करें, कैसे हम क्रैक करें सर, तो हमारे कुछ सब्सक्रिप्शन ऑफर हैं 12 महीने और 24 महीने का, जिसपे आपको 4 महीने का बेनिफिट मिलेगा, यह अंठावन सौ पचास रुपये का है। जबकि बम्पर डिस्काउंट ऑफर 12 महीने का, जिसमें 70% तक ऑफ है, ये छाछठ सौ साठ रुपये का। तथा सर सीईटी प्रिपरेशन ऑफर 12 महीने और 24 महीने का है, जिसमें 6 महीने का बेनिफिट मिलेगा, ये सात हजार नौ सौ निन्यानवे का है। जबकि ultimate government exam offer bank, SSC, RBI, railways, ये 12 महीने का है, इससे 35% की छूट है और ये चौदह हजार रुपये का है। आइए आगे की बात करें sir. Sir SSC mega subscription offer चल रहा है, आप उनसठ सौ चालीस रुपये का सब्सक्रिप्शन लेके एक ईयर के साथ और 2 ईयर के साथ 4 महीने का एडिशनल डिस्काउंट भी आप पा सकते हैं। अगर आगे की बात की जाए सर, तो आपका कॉम्बो, आपका क्या सर कॉम्बो प्राइस भी है, जो कि पहले क्या सर 10,200 का था, अब ये सर सेवन ट्रिपल नाइन का है। सर 12,200 वाला नाइन ट्रिपल नाइन का आपको करना क्या है, आपको अपना code V I V ten, V I V ten लगाना है और सर क्या ये छूट पा लेनी है। सर ध्यान देंगे प्राइस हाइक कमिंग सून, बहुत जल्दी प्राइस बढ़ने वाली है। जब प्राइस बढ़ने से पहले आप कोई सी भी इनमें से सब्सक्रिप्शन ले लें, वरना प्राइस बढ़ जाने के बाद फिर आपको ये मौका छूट जाएगा। अगर अगली बात की जाए sir, Un-, Unacademy combat scholarship test, ये फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, इसमें आप V I B ten code लगा के एनरोल हो सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चे, आगे की बात करते हैं। सर ये कोई सब्सक्रिप्शन है, आप क्या करें सर, आप एक कोड लगाएं वी आई बी टेन। सर आप इस कोड, कोड को लगाना नहीं भूलेंगे, क्योंकि इस कोड से आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा और कोई सा भी आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं जो कि आपके पसंद के हिसाब से हो। चलिए सर शुरू करते हैं आज का अपना पहला सवाल। सर पहला सवाल क्या है, विश्व का सबसे छोटा तथा सबसे बड़ा पुष्प कौन सा है? जल्दी जल्दी आंसर करेंगे सर, जल्दी जल्दी आंसर करेंगे। सभी बच्चों को गुड मॉर्निंग, प्रणाम बच्चे, Devendra ji, Purushottam Sahu good morning, good morning, good morning सभी बच्चों को। सर कौन सा टॉपिक है आज सर? सर आज यही टॉपिक है आपका। चलिए ध्यान देंगे सर, सर बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन सर आपके साथ लेके आया हूं, जल्दी जल्दी आंसर करेंगे। विश्व का सबसे बड़ा और सबसे छोटा पुष्प कौन सा है? सर विश्व का सबसे बड़ा और सबसे छोटा पुष्प कौन सा है? जल्दी जल्दी आंसर करेंगे सर, जल्दी आंसर करेंगे सारे बच्चे कि विश्व का सबसे बड़ा और सबसे छोटा पुष्प कौन सा है, और आपके कमेंट्स को मैं चेक कर रहा हूं। जल्दी जल्दी आंसर करेंगे। B B B B, Purushottam Sahu का जवाब आ गया, जवाब आ गया, बी कह रहे हैं। Harishankar Dubey good morning, गुड मॉर्निंग बच्चे। तो जल्दी से आंसर करेंगे सर कि क्या विश्व का सबसे छोटा सा सबसे बड़ा पुष्प कौन सा है? तो आप सभी जानते हो सर, वुल्फिया और रफ्लेसिया। कौन सा सर? वुल्फिया और रफ्लेसिया ये विश्व के सबसे छोटे और सबसे बड़े फूल हैं। सर रफ्लेशिया के बारे में बात की जाए सर तो रफ्लेशिया कैसा कैसा है सर? तो ये पैरासाइट सर ये पैरासाइट प्रकार का है। सर पैरासाइट क्या होता है सर? पैरासाइट को हिंदी में कहते हैं हम परजीवी। तो सर ये कैसा फूल है सर? तो सर ये परजीवी प्रकार का फूल है। ये अपना भोजन खुद से नहीं बनाता, ये अपने भोजन के लिए दूसरे जीवों पर क्या रहता है, डिपेंडेंट रहता है, दूसरे क्या सर प्लांट्स पर निर्भर रहता है। तो सर रेफ्लेसिया कैसा है सर? परजीवी है। और रेफ्लेसिया के बारे में एक बात ध्यान रखेंगे, ये सर ये तब तक ये सर फूल विजिबल नहीं होता। जी बिल्कुल सुपर टेट प्राइमरी की आप तैयारी कर सकते हैं बिल्कुल आराम से सर। गुड मॉर्निंग बच्चे। तो सर ध्यान देंगे जो रेफ्लेसिया है ये क्या है सर? ये रिप्रोडक्शन की स्टेज तक नहीं दिखता सर। जैसे रिप्रोडक्शन की स्टेज होती है, जैसे सर प्रजनन का इसका चरण आता है, प्रजनन के चरण के समय सर क्या होता है तो यह फूल दिखना चालू हो जाता है। जबकि वोल्फिया आप जानते हैं बहुत छोटा फूल होता है। और सर ये जो वोल्फिया फूल है सर, इसमें ना तो तना होता है और ना ही सर इसमें क्या होता है सर, ना ही जड़ होते हैं। ना तना ना जड़ ना पत्तियां, ये कुछ इसमें नहीं होता। ये सर एक क्या, एक दाने के आकार का होता है। और सर जो रेफ्लेसिया ये विश्व का सबसे बड़ा फूल है, जो कि सर एक प्रकार का पैरासाइट है, परजीवी है। मतलब क्या सर? हाँ जी बिल्कुल आप निश्चिंत रहेंगे। जो सुपर टेट प्राइमरी और जूनियर की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए 10 नंबर जो सामान्य विज्ञान है बिल्कुल आपकी यही क्लास से आएंगे। आप एकदम निश्चिंत रहो, आपको टेंशन ही नहीं लेनी सर। जो क्या कल से जो क्लास होंगी सर, कल से मैं बायोलॉजी के एक टॉपिक सेल से शुरू कर दूंगा और क्या सर क्वेश्चन पूरे टॉपिक वाइज होंगे। तो एकदम घबराना ही नहीं है आपको, बिल्कुल नहीं घबराना है, आपका सारा सिलेक्शन यहीं से हो जाएगा। चलो बच्चे आगे बढ़ते हैं और आगे की बात करते हैं। जी रेफ्लेसिया एक प्रकार का परजीवी है, बिल्कुल सर बिल्कुल। आइए सर आगे बढ़ते हैं और आगे की बात करते हैं। बच्चे जल्दी जल्दी इस सेशन को शेयर कर देंगे, बच्चे शेयर करेंगे इस सेशन को तभी सर मजा आएगा, इतने कम बच्चों में मजा नहीं आ रहा है। जल्दी सेशन को शेयर करेंगे, जुड़ते रहेंगे और इसका आंसर देते रहेंगे। क्या है सर, बायोडीजल बनाने में किस वनस्पति का प्रयोग किया जाता है? जल्दी से जल्दी आंसर करेंगे सर कि बायोडीजल बनाने में, बायोडीजल बनाने में किस वनस्पति का प्रयोग किया जाता है, किस वनस्पति का प्रयोग किया जाता है, जल्दी बताएंगे बच्चे। बायोडीजल बनाने में, बायोडीजल बनाने में किस वनस्पति का प्रयोग किया जाता है, जल्दी से चलिए जल्दी से इसका आंसर करेंगे सर कि बायोडीजल बनाने में किस वनस्पति का प्रयोग किया जाता है।
चलिए तो ध्यान देंगे सर, बायोडीजल बनाने में रतनजोत, रतनजोत और जटरोफा सर दो पौधे होते हैं, कौन कौन से सर? जटरोफा, जटरोफा और रतनजोत, जटरोफा और रतनजोत ये दो ऐसे पौधे हैं जिनसे क्या सर बायोडीजल बनाए जाते हैं। बायोडीजल मतलब क्या सर कि सर फॉसिल फ्यूल का इस्तेमाल करके, सर क्या फॉसिल फ्यूल का इस्तेमाल करके जिनसे हम डीजल का इस्तेमाल कर लें, डीजल बना लें, पेट्रोल बना लें, इस टाइप के हम बायोडीजल का उपयोग कर लें। तो सर ये कौन कौन से पौधे होते हैं सर? तो ध्यान देंगे एक रतनजोत होता है सर, और इसके साथ साथ जटरोफा, जटरोफा और रतनजोत दो ऐसे पौधे होते हैं जिनसे आपको क्या सर, जिनसे आपको प्राप्त होगा क्या, जिनसे आपको क्या प्राप्त होगा, तो जो कि बायोडीजल के तौर पर क्या हो सकते हैं, इस्तेमाल होते हैं। बायोडीजल के रूप में इस्तेमाल होने वाले दो पौधे जटरोफा और रतनजोत। चलिए चलिए अगला क्वेश्चन क्या कहता है सर, निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत है? जल्दी से आंसर करोगे सर, निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत है? जल्दी बताएंगे बच्चे, निम्नलिखित में से कौन सा, कौन सा प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत है? जल्दी जल्दी बच्चे इसका आंसर करेंगे। तो ध्यान देंगे निम्नलिखित में से प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत कौन सा माना जाता है? तो ध्यान देंगे बच्चे जो मूंगफली है, मूंगफली सर, मूंगफली में और सर क्या निम्नलिखित में से मूंगफली ही प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत होगा, लेकिन ध्यान देंगे सर सबसे ज्यादा प्रोटीन किसमें पाई जाती है सर? तो ध्यान देंगे सर सबसे ज्यादा प्रोटीन सोयाबीन में होती है। किसमें होती है सर? तो सोयाबीन में सबसे ज्यादा आपकी क्या प्रोटीन पाई जाएगी। और इनमें से आपको अगर आंसर चूज करना हुआ, इनमें से अगर आपको आंसर चूज करना हुआ तो मूंगफली इसमें से आपका सबसे बेस्ट आंसर होगा। सर चावल की बात कर दे, राइस की बात करें सर, तो राइस में क्या पाया जाता है, चावल में क्या पाया जाता है सर? तो चावल में आपका कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। क्या पाया जाता है सर? तो चावल में आपका कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। क्या सर? तो कार्बोहाइड्रेट किसमें पाया जाता है? तो चावल में कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। ध्यान देंगे सर, एक आपका क्या, एक आपका होता है गोल्डन राइस सर, आपका एक होता है गोल्डन राइस, नाम याद रखेंगे सर। गोल्डन राइस में कौन सी विटामिन पाई जाती है? तो सर गोल्डन राइस में विटामिन ए पाया जाता है। क्या पाया जाता है सर? सर गोल्डन राइस में विटामिन ए पाया जाता है। गोल्डन राइस में क्या पाया जाता है सर? तो गोल्डन राइस में विटामिन ए पाया जाता है। और सर इसमें बीटा कैरोटीन नाम की प्रोटीन पाई जाती है। क्या पाई जाती है सर? तो beta carotene protein golden rice में पाई जाती है। चलिए बिल्कुल सही बच्चे, बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं सारे के सारे बच्चे, बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं। चलिए बच्चे अगर आगे बढ़ा जाए और आगे की बात करते हैं, आइए ध्यान देंगे।
अगला क्वेश्चन क्या है सर? दूध का श्वेत रंग निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण होता है? जल्दी से बताएँगे सर, दूध का श्वेत रंग निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण होता है? दूध का श्वेत रंग निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण होता है? जल्दी से आंसर करेंगे सर, जल्दी आंसर करेंगे सर। दूध का श्वेत रंग किसकी उपस्थिति से होता है? तो सर मैंने आपको पहले ही क्लास में बता रखा है सर, दूध का जो सर श्वेत रंग होता है वो किसकी उपस्थिति से होता है? तो केसीन की उपस्थिति से दूध का श्वेत रंग होता है। सर समझेंगे जरा, ध्यान देंगे सर। मिल्क सर अगर बात की जाए मिल्क के बारे में, सर अगर मिल्क के बारे में बात की जाए, दूध के बारे में बात की जाए सर, तो सर दूध में सर आपको बताया सर दूध में कौन सा प्रोटीन, तो दूध में सर केसीन प्रोटीन पाया जाता है। कौन से प्रोटीन सर? तो दूध में केसीन प्रोटीन पाई जाती है। और सर केसीन प्रोटीन की वजह से दूध का रंग कैसा होता है सर? तो दूध का रंग सफेद होता है। जबकि सर जो गाय के दूध की बात की जाए सर, अगर गाय के दूध की बात की जाए, गाय के दूध में, गाय के दूध में क्या होता है सर? तो गाय के दूध में क्रेटीन प्रोटीन पाई जाती है, जिस वजह से गाय के दूध का रंग हल्का पीला होता है। हल्का पीला आपके गाय के दूध का रंग होता है, जबकि दूध का रंग सफेद केसीन की वजह से होता है। अगर दूध के पीएच, इसके पीएच वैल्यू की बात की जाए सर, अगर दूध के पीएच वैल्यू की बात की जाए सर, दूध का पीएच वैल्यू कितना होता है सर? तो दूध का पीएच वैल्यू 6.5 होता है सर। कितना होता है? 6.5 होता है। अगर पीएच वैल्यू आ गया सर, सर पीएच क्या है सर? तो पीएच एक प्रकार का स्केल होता है, इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? जिसकी फुल फॉर्म होती है क्या? Power of hydrogen. Power of hydrogen होती है किसकी सर? आपकी पीएच स्केल की full form power of what sir? Power of hydrogen. और पीएच स्केल की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो पीएच स्केल की खोज एक साहब थे आपके, जिनका नाम है क्या? सोरेनसन। सोरेनसन नाम के एक साहब, सोरेनसन साहब द्वारा क्या किया गया था सर? पीएच स्केल की खोज की गई थी। जबकि पीएच का फुल फॉर्म होता है power of what sir? Hydrogen. Sir pH scale zero से लेकर जीरो से लेकर चौदह के बीच में होता है सर। अगर पीएच स्केल की बात की जाए सर, पीएच स्केल जीरो से लेकर जीरो से चौदह के बीच, जीरो से सात और फिर सात से चौदह। सर जो सात होता है सर, ये क्या, ये न्यूट्रल वैल्यू मानी जाती है, ये उदासीन वैल्यू होती है। जबकि सर सात से ज्यादा जाने पर ये कैसे गुण को लेके आएगा, यह बेसिक नेचर क्षारीय गुण को लेके आता है। और पीएच वैल्यू सात से कम होने पर यह किस गुण को लेके आता है सर, तो अम्लीय गुण को लेके आता है। अम्लीय गुण एसिडिक नेचर सात से कम होने पर सात होता है न्यूट्रल, और सात से ज्यादा होने पर कौन सा गुण सर, तो क्षारीय गुण होता है। ये आपका कौन सा है सर, ये आपका पीएच स्केल बताता है। सर पीएच स्केल क्या बताता है सर, यही बताता है आपका पीएच स्केल। आगे बढ़ते हैं और आगे की बात करते हैं सर। चलिए ध्यान देंगे सर, लैक्टोज क्या है? लैक्टोज एक प्रकार का डाइसैकेराइड कार्बोहाइड्रेट है। सर लैक्टोज क्या है सर, लैक्टोज पे ध्यान देंगे, लैक्टोज क्या है सर, तो लैक्टोज एक प्रकार का डाइसैकेराइड कार्बोहाइड्रेट है। जबकि सर ग्लोबिन क्या है, तो सर ग्लोबिन आपके, आपके क्या सर, आपके ब्लड में पाया जाने वाला एक प्रकार का क्या है सर, एक प्रकार का प्रोटीन है। प्रोटीन कहाँ पे सर, आपके ब्लड में, रक्त में पाया जाने वाला एक प्रकार का प्रोटीन है। जबकि एल्बुमिन क्या है सर, तो एल्बुमिन अंडे में पाया जाने वाला प्रोटीन है। कहां पर पाया जाने वाला प्रोटीन है सर, तो अंडे में पाया जाने वाला प्रोटीन कैसा है सर, तो आपका क्या सर, अंडे में आपका एल्बुमिन पाया जाता है, जबकि ग्लोबुलिन आपके ब्लड में होता है। लैक्टोज एक प्रकार का डाइसैकेराइड कार्बोहाइड्रेट है। चलिए सर आगे बढ़ते हैं और आगे से बढ़ने से पहले एक शेर को पढ़ते हैं। सर क्या है सर, शेर पढ़ेंगे सर। शेर है, आज मैं अज्ञान के अंधेरे से लौट आया, आज मैं अज्ञान के अंधेरे से लौट आया, मैं अपनी सारी किताबें जलाकर लौट आया। आज मैं अज्ञान के अंधेरे से लौट आया, मैं अपनी सारी किताबें जलाकर लौट आया। वो ट्रेन में बैठी अब भी सिसक रही होगी, वो ट्रेन में बैठी अब भी सिसक रही होगी, मैं दूर से अपना हाथ हिलाकर लौट आया, मैं दूर से अपना हाथ हिलाकर लौट आया। अजी सुना है सोना निकल रहा है वहां, अजी सुना है कि सोना निकल रहा है वहां, जिस जमी पे मैं ठोकर मारकर लौट आया, जिस जमी पे क्या सर, मैं ठोकर मारकर लौट आया। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्या है क्वेश्चन सर, सूची एक को सूची दो से सम्मिलित कीजिए। Match the following list one list two. Vitamin A क्या है सर, तो विटामिन ए रेटिनॉल है सर। विटामिन बी क्या है सर, थायमीन है सर। विटामिन सी एस्कॉर्बिक और विटामिन ई टोकोफेरॉल है ना। चलिए ध्यान देंगे सर, तो सही इसका क्रम क्या होगा, तीन चार, हाँ सर, तो आपका ऑप्शन नंबर डी इसका सही क्रम होगा। सर इसका सही क्रम क्या होगा सर, इसका सही क्रम होगा तीन और चार। क्या है सर, सर सही क्रम होगा क्या सर, तो चौथा एक और सर दो एक तीन चार इसका क्या होगा सर, सही क्रम होगा। आइए सर इसको एक्सप्लेन करते हैं, आइए सर एक्सप्लेन करते हैं इसको।
ध्यान देंगे सर, इसको एक्सप्लेन करेंगे। देखो विटामिन ए, अगर सर मैं विटामिन ए के बारे में बात करूं, सबसे पहले विटामिन की बात की जाए, विटामिन की खोज किसके द्वारा की गई थी सर? तो नाम याद रखेंगे, एक साहब थे, विटामिन की खोज एक साहब थे जिनका नाम था हॉपकिंस। हॉपकिंस नाम के एक साहब थे जिन्होंने क्या की सर, विटामिन की खोज की थी। जबकि सर विटामिन का नामकरण किसके द्वारा किया गया था सर? तो विटामिन का नामकरण किसके द्वारा किया गया था? तो विटामिन का नामकरण आपके एक साहब थे जिनका नाम था फंक। फंक नाम के एक साहब थे, तो फंक नाम के साहब द्वारा क्या किया गया था, विटामिन का नामकरण किया गया था। जबकि विटामिन की खोज हॉपकिंस द्वारा की गई थी। विटामिन की खोज हॉपकिंस द्वारा की गई थी। आइए सर बात करें विटामिन ए के बारे में, तो सर जो विटामिन ए है इसका रासायनिक नाम क्या है सर? रेटिनॉल है। सर इसका रासायनिक नाम क्या है सर? इसका रासायनिक नाम रेटिनॉल है। सर रेटिनॉल कहाँ से आया? रेटिना से आया सर। सर रेटिनॉल कहाँ से आया? रेटिना से आया। और सर जो रेटिना है सर, रेटिना किसमें पाया जाता है सर? तो ये आपके आंखों के लिए इंपॉर्टेंट है। आपके आंखों के लिए इंपॉर्टेंट कौन सा है सर? Vitamin A. और अगर सर विटामिन ए आपके शरीर में कम हो गया तो आपकी आंखों से संबंधित आपको रोग हो जाएंगे। अगर और बात की जाए sir vitamin B, vitamin B sir मैंने आपको कल ही समझाया कि सर जो विटामिन बी है ये कुल आठ प्रकार का होता है, है ना सर। विटामिन बी कुल आठ प्रकार का होता है, जिसमें thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic, pyridoxine, आपका बायोटीन, आपका फॉलिक एसिड, आपका साइनोकोबालामिन। कल मैंने आपको पूरे विटामिन बी के बारे में बताया था। सर अगर बात की जाए विटामिन सी के बारे में, सर विटामिन सी सर, तो विटामिन सी का क्या नाम है सर? तो विटामिन सी का नाम होता है एस्कॉर्बिक एसिड। क्या नाम होता है सर? तो विटामिन सी का नाम होता है एस्कॉर्बिक एसिड, एस्कॉर्बिक अम्ल। और ध्यान देंगे सर विटामिन सी के बारे में, ध्यान देंगे सर विटामिन सी किसमें पाया जाता है, तो ध्यान देंगे सर तो विटामिन सी खट्टे रसदार फलों में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है सर? तो खट्टे रसदार फलों में विटामिन सी पाया जाता है। सर जरा पीछे आते हैं और क्वेश्चन पे ध्यान देंगे। जरा मुझे ये बताओ आम में कौन सा विटामिन पाया जाएगा? बहुत ही अच्छा सवाल आपके एग्जाम में आ चुका है सर, आम में कौन सा विटामिन पाया जाता है? जल्दी बताएंगे सर कि आम में कौन सा विटामिन पाया जाएगा, आम में कौन सा विटामिन पाया जाएगा? ध्यान देंगे सर, आंवला को क्या कहते हैं सर? जो आपका आंवला होता है, आंवला होता है सर, आंवला को एक नाम देते हैं क्या सर? डॉक्टर प्लांट। इसे क्या कहते हैं सर? इसे डॉक्टर प्लांट कहते हैं। क्या कहते हैं? डॉक्टर प्लांट कहते हैं। अगर विटामिन ई के बारे में बात की जाए सर, विटामिन ई क्या है सर? विटामिन ई को हम कहते हैं beauty vitamin. Sir vitamin E का नाम क्या है सर? विटामिन ई का नाम होता है ब्यूटी विटामिन।
और सर इसे विटामिन ई को ही और क्या कहते हैं? सर विटामिन ई को ही रिप्रोडक्टिव विटामिन कहते हैं। क्या कहते हैं सर? रिप्रोडक्टिव विटामिन मतलब क्या सर? ये खूबसूरती का विटामिन भी होता है और साथ ही साथ ये जनन का विटामिन भी होता है। मतलब क्या, जो रिप्रोडक्टिव रिप्रोडक्शन की प्रोसेस होती है वो सर क्षीण हो जाएगी, कम हो जाएगी अगर आपके शरीर में विटामिन ई की कमी है तो क्या स्त्रियां होती हैं वो बांझ हो जाती हैं, जो पुरुष होते हैं वो नपुंसक हो जाते हैं। अगर आपकी बॉडी में किसकी कमी हो गई सर? अगर आपकी बॉडी में विटामिन ई की कमी हो गई। जबकि वहीं पे सर अगर विटामिन सी की कमी होती है तो क्या सर आ, आ, विटामिन सी की कमी होने से आपको मसूड़े में रोग होने लगते हैं, आपको स्कर्वी नामक रोग हो जाएगा। सर बताएंगे आम में कौन सा विटामिन? सर आम में विटामिन ए पाया जाता है, बिल्कुल सर, बिल्कुल सर। आ, दूध में कोई भी विटामिन नहीं होता, बिल्कुल सर दूध में कोई भी विटामिन नहीं होता। तो ध्यान देंगे सर कि आम में विटामिन ए पाया जाता है। विटामिन ए किसमें पाया जाता है सर? तो आम में, आम में विटामिन ए पाया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं सर, आगे की बात करते हैं। चलिए ट्राइग्लिसराइड क्या है, जल्दी बताओगे सर ट्राइग्लिसराइड क्या है? सर अगला question, what is triglyceride? Triglyceride क्या है सर? ट्राइग्लिसराइड क्या है? चलिए आंसर करोगे सर कि सर ट्राइग्लिसराइड क्या है? आ, प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट है, वसा है या खनिज है? जल्दी बताओगे सर, जल्दी इसका आंसर करेंगे। ट्राइग्लिसराइड क्या है, जल्दी जल्दी आंसर करोगे बच्चे। अरे कहां रह गए, आंसर करो बच्चा लोग, आंसर करेंगे फटाफट, फटाफट आंसर करेंगे। बी कार्बोहाइड्रेट, पुरुषोत्तम जी का जवाब सही है सर। क्या है सर ये? वसा होता है, फैट होता है। सर ध्यान देंगे सर, इसे ट्राइग्लिसराइड क्यों कहते हैं? तो ध्यान देंगे सर, ग्लिसरॉल और क्या सर, फैटी एसिड। क्या है सर? सर ग्लिसरॉल और फैटी एसिड को मिलाया जाता है तो क्या बनता है सर? ट्राइग्लिसराइड। क्या बनता है सर? ट्राइग्लिसराइड बनता है। और ट्राइग्लिसराइड को ही क्या कहते हैं सर? फैट कहते हैं। ध्यान दें सर, जो ग्लिसरॉल के कितने मोल सर, एक मोल होगा आपके ग्लिसरॉल का, और वहीं पे सर तीन मोल इस्तेमाल करते हैं किसका सर? फैटी एसिड का। फैटी एसिड का तीन मोल और ग्लिसरॉल का एक मोल मिलाकर सर क्या बनता है? ट्राइग्लिसराइड बनता है, जिसे क्या कहते हैं सर? फैट कहते हैं, वसा कहते हैं। अगर बात की जाए सर क्या, अमित सर, चलिए फिर बच्चे आपके थोड़ा सा इशू आ गया था इसमें, चलिए ध्यान देंगे बच्चे। क्या है सर, तो हम बात करते हैं किसके बारे में, हम बात करते हैं फैट के बारे में। सर फैट क्या होगा सर, तो ध्यान देंगे जो फैट होता है सर, तो मैंने आपको बताया था कि क्या जब एक मोल आपका क्या मिलेगा, एक मोल मिलेगा आपका क्या सर, आपका एक मोल मिलता है क्या, ग्लिसरॉल। और सर जब ग्लिसरॉल के साथ, सर जब ग्लिसरॉल के साथ किसको मिलाया जाता है, फैटी एसिड को मिलाया जाता है, तो क्या बनता है सर, तो आपका बनता है क्या, ट्राइग्लिसराइड। क्या बनता है सर, तो ट्राइग्लिसराइड बनता है। और ट्राइग्लिसराइड को ही क्या नाम देते हैं हम, तो ट्राइग्लिसराइड को ही नाम देते हैं हम फैट। ठीक है सर, चलिए ध्यान देंगे सर, ध्यान देंगे सर। आपसे एक सवाल है कि सर जो फैटी एसिड है, सर जो फैटी एसिड है ये किस समूह का अम्ल है सर, जल्दी बताएंगे सर, ये किस ग्रुप का, सर ये किस ग्रुप का एलिमेंट है, जल्दी बताएंगे सर। जो फैटी एसिड है किस ग्रुप का एलिमेंट है, जल्दी जल्दी बताएंगे सर आप। और सर और आगे इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं, इसके बारे में और डिस्कस करते हैं सर आगे हम, जल्दी बताएंगे सर ये किस ग्रुप का।
सर ध्यान देंगे, ध्यान देंगे सर, अगर मैं फैट के बारे में बात करूं तो सर जो आपका फैट होता है सर, फैट दो प्रकार का होता है, कौन कौन सा सर? ध्यान देंगे सर, जो अगर मैं फैट के बारे में बात करूं सर, फैट दो प्रकार के होते हैं। एक आपका सैचुरेटेड फैट होता है, सैचुरेटेड जिसे कहते हैं सर कौन सी वसा, संतृप्त वसा। और दूसरी कौन सी होती है सर, एक होती है सर क्या, असंतृप्त वसा। एक होती है असंतृप्त वसा, जिसे कहते हैं सर क्या, जिसे कहते हैं अनसैचुरेटेड फैट। इसे नाम देते हैं सर क्या, इसे नाम देते हैं अनसैचुरेटेड फैट, असंतृप्त वसा। और इसे नाम देते हैं सर क्या, सैचुरेटेड फैट। अगर सैचुरेटेड फैट के बारे में बात करें सर, ये कार्बन कार्बन के सिंगल बॉन्ड से बना होता है, जबकि sir unsaturated fat carbon carbon के डबल बॉन्ड से बना होता है। सर कार्बन कार्बन के सिंगल बॉन्ड से और कार्बन कार्बन के डबल बॉन्ड से बना होता है। ध्यान देंगे सर, ये क्या होता है, ये हमारे लिए हार्मफुल होता है। ये क्या होता है, हमारे लिए नुकसानदेह होता है, हार्मफुल होता है। और ध्यान देंगे सर, ये मोस्टली किससे प्राप्त होता है सर, ये मोस्टली एनिमल से प्राप्त होता है। लेकिन सर ध्यान देंगे सैचुरेटेड फैट के बारे में एक खास बात कि टेम्परेचर, टेम्परेचर इंक्रीज होने पर ये किस फॉर्म में चेंज हो जाता है सर, टेम्परेचर चेंज होने पर लिक्विड फॉर्म में चेंज हो जाता है। और वहीं पे सर टेम्परेचर कम होने पर किस फॉर्म में चेंज होता है सर ये, तो टेम्परेचर कम होने पर यह सॉलिड की फॉर्म में चेंज हो जाता है, जबकि टेम्परेचर बढ़ने पर ये किस फॉर्म में चेंज होता है, तो टेम्परेचर बढ़ने पर ये लिक्विड की फॉर्म में चेंज होता है। अगर असंतृप्त के बारे में बात की जाए तो ये कार्बन कार्बन के डबल बॉन्ड से बना होता है और सर ये लेस हार्मफुल होता है। ये किस क्या होता है सर, ये लेस हार्मफुल होता है। और सर ये क्या, ये मोस्टली प्लांट से प्राप्त होता है। किससे प्राप्त होता है सर, प्लांट से प्राप्त होता है। चलिए सर एक क्वेश्चन है आपसे, एक क्वेश्चन है, हाँ सुपर सैचुरेटेड भी होता है बिल्कुल सर। एक क्वेश्चन आपसे, बेस्ट फैट किसे कहते हैं, बेस्ट फैट किसे कहते हैं? और अगर सुपर सैचुरेटेड के बारे में बात की जाए सर, सुपर सैचुरेटेड आपको मैं डिटेल में समझाऊंगा, ध्यान देंगे सर। जो सुपर सैचुरेटेड होता है इसका एग्जाम्पल होता है सर क्या, डालडा। तो इसका एग्जाम्पल होता है क्या सर, इसका एग्जाम्पल होता है डालडा। सर ये बनता कैसे है सर, इसके बारे में आपको मैं बाद में बताऊंगा, है ना। जिसे सर क्या कहते हैं, इसे वेजिटेबल घी कहते हैं, वेजिटेबल घी, वनस्पति घी। जब मैं सर आपको थियरी कराऊंगा तो बताऊंगा सर सुपर सैचुरेटेड फैट में कब हाइड्रोजन की उपस्थिति में निकल गैस पास कराई जाएगी, सर मैं उस टाइम आपको बताऊंगा। सर बेस्ट फैट किसे कहते हैं सर, ध्यान देंगे, ध्यान देंगे सर, बेस्ट फैट कहा जाता है किसे सर, तो जो बेस्ट फैट होता है ये क्या होता है सर आपका, ऑलिव ऑयल क्या होता है सर? जो ऑलिव ऑयल होता है, ऑलिव ऑयल को बेस्ट फैट कहा जाता है। जो आपका कौन सा सर? तो जैतून का तेल। किसका तेल सर? तो जैतून का तेल सबसे अच्छी वसा के रूप में जाना जाता है। सर जो आपका ऑलिव ऑयल होता है, ऑलिव ऑयल किस रूप में होता है सर? ऑलिव ऑयल को बेस्ट ऑयल कहते हैं। जैतून के तेल को सर सबसे अच्छी वसा के रूप में जाना जाता है। सर सुपर सैचुरेटेड फैट क्या सर? सर जब भी वनस्पति तेल में, वेजिटेबल ऑयल में हाइड्रोजन की उपस्थिति में निकल गैस पास कराई जाएगी तो सर किसका फॉर्मेशन होता है? सुपर सैचुरेटेड गैस की फॉर्मेशन होता है। ठीक है सर, आइए आगे बढ़ते हैं, आगे की बात करते हैं सर। चलिए, मानव शरीर की सबसे छोटी या सबसे बड़ी अस्थि क्रमशः कौन सी है? जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर करोगे कि सर मानव शरीर की सबसे छोटी और सर सबसे बड़ी बोन कौन सी है? जल्दी जल्दी आंसर करोगे बच्चे। अरे कहाँ हो सारे, अरे कहाँ हो सारे के सारे बच्चा लोग, जल्दी से आंसर करोगे क्या सर कि मानव शरीर की सबसे छोटी और सबसे बड़ी अस्थि कौन सी है? जल्दी से बताओगे सर, तो जल्दी से बताओगे, जल्दी से आंसर करोगे इसका। अरे कहाँ हो, अपने ग्रुप में शेयर करो इसको। अरे जल्दी जल्दी शेयर करेंगे, जुड़ते रहेंगे। अरे कहाँ है सारे मेरे चुन्नू मुन्नू लोग? चलो बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, अरे बिल्कुल सही, हीरा लोग, हीरा लोग का जवाब आना आना चालू हो गया। क्या है हीरा लोग इसका आंसर? जो स्टेपस और फीमर है। अरे क्या बोला मैंने सर, मैंने क्या बोला? जो स्टेपस और फीमर हड्डी है, ये क्या है? ये मानव शरीर की सबसे छोटी तथा सबसे बड़ी हड्डी के रूप में जानी जाती है। हीरा लोग ध्यान देंगे, स्टेपिस हड्डी कहाँ पे पाई जाती है? तो स्टेपिस हड्डी कान में पाई जाती है। जबकि सर जो फीमर हड्डी है, जो फीमर है वो कहाँ पे पाई जाएगी? तो ये जांघ में पाई जाती है। फीमर सबसे बड़ी और स्टेपिस सबसे छोटी हड्डी। सर अगर बात की जाए, सर अगर और बात की जाए सर इसके बारे में, तो सर जो फीमर है सर, फीमर एक प्रकार की कैसी हड्डी होती है? तो फीमर एक प्रकार की खोखली हड्डी होती है। कैसी हड्डी होती है सर? तो यह एक प्रकार की खोखली हड्डी होती है। जबकि सर स्टेपिस क्या है सर? स्टेपिस सबसे छोटी ये कहाँ पर पाई जाती है? कान में पाई जाती है। कान में यह कहाँ पाई जाती है? बीच में पाई जाती है। कान में तीन हड्डियां सर, तीन प्रकार की हड्डियां, कौन कौन सी? इनकस, स्टेपिस, स्टेपिस और कौन सर? मैलियस। चलो जल्दी जल्दी आंसर करोगे। अरे वाह, वेरी गुड वेरी गुड हीरा लोग, सभी बच्चों का बिल्कुल सही जवाब है। स्टेपिस कान की हड्डी, फीमर जांघ की हड्डी, बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं आप। ये क्या है सर? ये सबसे बड़ी और सबसे छोटी हड्डी के रूप में जानी जाती है। कौन सी सर? आपके स्टेपिस और फीमर। अगर हड्डियों के बारे में बात की जाए सर, तो मानव शरीर में हड्डियों की संख्या 206 के लमसम होती है। और जैसे अगर जो बालक जो अब एक नवजात शिशु में 300 के लगभग हड्डियाँ पाई जाती हैं। जैसे जैसे बालक बड़ा होता है उसकी हड्डियाँ आपस में जुड़कर स्ट्रांग होती जाती हैं, जिससे क्या सर, जिससे उनके हड्डियों की संख्या कम होती जाती है। ठीक है सर, आइए आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है सर? बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन भाई, मेरा पर्सनल फेवरेट क्वेश्चन है, मेरा पर्सनल फेवरेट क्वेश्चन है ये। जल्दी से इसका आंसर करोगे, जल्दी से इसका आंसर करोगे। पप्पू जी, देवेंद्र जी, चंदन जी, अरे कहाँ हो सारे के सारे, कहाँ हो सारे बच्चे, जल्दी से जल्दी इस क्वेश्चन का आंसर करोगे, जल्दी से आंसर करोगे इस क्वेश्चन का। क्या है सर आपका क्वेश्चन? क्वेश्चन है सर आपका, कठोर व्यायाम के समय पेशियों में क्या बनता है? अरे जल्दी से आंसर करो, अरे कहाँ रह गए मेरे हीरा लोग, कहाँ रह गए, जल्दी से इसका आंसर करो कि कठोर व्यायाम के समय कब सर, तो कठोर व्यायाम के समय, कठोर व्यायाम के समय पेशियों में क्या बनता है? जल्दी आंसर करोगे, जल्दी जल्दी आंसर करोगे। अरे कहाँ है सारे के सारे मेरे हीरा लोग, जल्दी आंसर करोगे। चलो जल्दी आंसर करोगे सर, जल्दी से आंसर करोगे, जल्दी से आंसर करोगे। ओ भाई कहाँ रह गए, क्या आंसर नहीं आ रहा है क्या? जल्दी आंसर करो, क्या होगा आंसर सर इसका, क्या है होगा आंसर सर कि कठोर व्यायाम के समय पेशियों में क्या बनता है, जल्दी बताओगे। Option number A Chandan Bora, glucose से ग्लाइकोजन। नहीं बच्चे, गलत जवाब, सही जवाब दो। पप्पू कुमार गलत जवाब। अरे व्यायाम के समय क्या बनता है हमारे शरीर में, जब हम थक जाते हैं तो मांसपेशियों में क्या जमा होता है? अरे पप्पू कुमार जी आपका भी नहीं है सही, जल्दी बताएँगे सर, जल्दी बताएँगे, जल्दी आंसर करेंगे आप, जल्दी से आंसर करेंगे इसका। चलिए जल्दी आंसर करेंगे इसका। सी पुरुषोत्तम जी का, चंदन बोरा जी का, दो लोग का जवाब सही आ गया। चलिए चलिए सब बच्चों का सब जवाब सही आना चालू हो गया सर। तो इसका सही आंसर क्या होगा सर? सही आंसर होगा क्या कि पायरुविक अम्ल से लैक्टिक एसिड। सर आपको मैंने पढ़ाया होगा या फिर आप जानते भी होंगे कि अगर आप सर क्या जब कठोर व्यायाम करते हो तो आपके हड्डी, आपके मांसपेशियों में क्या लैक्टिक एसिड जम जाता है, जिससे आपको क्या होता है सर, जिससे आपको थकान होती है। सर आप क्या, अगर आप सर सुबह से लेकर शाम तक कार्य कर रहे हो तो आपके मांसपेशियों में क्या जमा होता है सर, लैक्टिक अम्ल जमा होता है, जिससे क्या सर थकान होती है। और ध्यान दोगे सर, सर देखो हमारे घर वालों को कितनी साइंस आती है, देखो ध्यान देना हमारे घर वालों को कितनी साइंस आती है। का वो कहते हैं कि क्या जब भी आप बाहर से आते हो, जब भी आप बाहर से आते हो कि आपकी मम्मी आप पापा आपसे क्या कहते हैं कि बेटा क्या कर लो, तो बेटा हाथ पैर धोकर क्या पढ़ने बैठ जाओ या हाथ पैर धो लो। क्यों कहते हैं? क्योंकि लैक्टिक एसिड का जमाव कैसे खत्म होता है, या तो आप चाय पी लो, चाय पीने से, या सर हाथ और पैरों को पानी से धोने से क्या सर लैक्टिक एसिड का जमाव हमारे पेशियों में खत्म हो जाता है। तो जब भी सर हम कठोर व्यायाम करते हैं तो क्या होता है सर, तो पायरुविक एसिड से, पायरुविक अम्ल से किसमें चेंज होता है सर, तो लैक्टिक अम्ल में चेंज हो जाता है। बिल्कुल सही जवाब बच्चे, बिल्कुल सही। जो बच्चे ऑप्शन डी कह रहे हैं बिल्कुल सही है, वेरी गुड। तो इसका सही आंसर क्या होगा? Option D. Very good, very good. ध्यान देंगे सर, मेरे अगर मेरे इश्क की दास्तां को सुनेंगे लोग, अगर मेरे इश्क की दास्तां को सुनेंगे लोग, या तो मोहब्बत ही करेंगे या मोहब्बत छोड़ देंगे लोग, या तो मोहब्बत ही करेंगे या मोहब्बत छोड़ देंगे लोग। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं क्या सर, अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल क्या कहता है, अरे कहाँ रह गए, अरे लो लो एक और बेहतरीन सवाल लेके आ गया आपके सामने, इसका आंसर दो तो जानो। अरे भाई जल्दी से इसका आंसर दो तो जानू क्या होगा इसका आंसर। अरे जल्दी जल्दी आंसर दो तो जानो इसका, है ना, जल्दी से आंसर दोगे सर इसका। अरे कहाँ रह गए, कहाँ रह गए मेरे हीरा लोग, मेरे चुन्नू मुन्नू लोग कहाँ रह गए, इसका आंसर जल्दी जल्दी दे दो तो जान जाऊँ। जल्दी से आंसर दे दो इसका, है ना। चलिए जल्दी जल्दी आंसर कर दोगे, जल्दी से आंसर करोगे इसका। ओ भाई कहाँ रह गए, ये तो बड़े स्लो हो तुम तो। बंटी तुम्हारा साबुन स्लो है क्या? हाँ बंटी, बंटी का साबुन स्लो है। गुड मॉर्निंग धर्मेंद्र जी। बंटी तुम्हारा साबुन स्लो है क्या बच्चे? चलो जल्दी जल्दी आंसर करोगे, क्या होगा आंसर बताओ। फल कहाँ से बनता है, बीज कहाँ से बनता है, क्या बच्चे आपके कास्ट कहाँ से बनते हैं, मंड, स्टार्च कहाँ पे बनता है, जल्दी आंसर करो। सी, सी क्या करें, टू थ्री वन फोर। नहीं बच्चे गलत। अरे फल पत्तियों से कहाँ बनेगा बच्चे, नहीं बनेगा ना। देवेंद्र कह रहे हैं बी, फल बनेगा कहाँ से, अंडाशय से, ठीक है सर। बीज बीजांड से, और बिल्कुल सही जवाब बच्चे, बिल्कुल सही जवाब कि क्या सर जो फल होता है, जो फ्रूट्स होता है वो किससे बनता है सर, अंडाशय से बनता है। तो सर क्या फल किससे बनेगा? अंडाशय से। तो पहले का क्या सर? चौथा, बिल्कुल सही जवाब सर। दूसरा क्या सर? बीज। बीज किससे आएगा सर? तो बीज आता है बीजांड से, ओव्यूल से। तो सर क्या दूसरे का क्या सर? पहला। सर ध्यान देंगे, लकड़ियां किससे बनती हैं? सर लकड़ियां तने से बनती है, सिंपल सी बात है सर, सिंपल सी बात है, लकड़ियां किससे बनेंगी? तने से बनेंगी। तो तीसरे का तीसरा सर। और आप सभी को पता है स्टार्च क्या सर? स्टार्च होता है, स्टार्च के रूप में भोजन संचित होता है। और ये कहाँ पे होगा सर? तो भोजन हमारा बनता कहाँ है? पत्तियों में बनेगा, तो यहीं पर ग्लाइकोजन के रूप में संचित होगा। तो सर चौथे का क्या सर? चौथे का दूसरा। अब वेरी गुड, वेरी गुड बच्चे, बहुत ही अच्छा। जो बच्चे आंसर कर रहे हैं आप ध्यान देना, अगर आप डेली हमारे मेरा मॉर्निंग सेशन और इवनिंग सेशन ज्वाइन करोगे तो आप Group D में 25 में से 25 क्वेश्चन सही करके आओगे, इस बात की गारंटी है। ये सीरीज है 25 आउट ऑफ 25 वाली, आप एकदम नहीं घबराओगे। ध्यान दोगे सर, आप बिल्कुल नहीं घबराओगे, आप 25 में 25 क्वेश्चन करके आओगे, आप एकदम निश्चिंत रहो। बस आप क्या, आप इस सेशन को पूरी एनर्जी से ज्वाइन करोगे। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं और अगली आगे की बात करते हैं। ध्यान देंगे सर, आगे की बात करते हैं। आगे क्या कहता है, निम्नलिखित में से किसमें गतिज ऊर्जा नहीं है? जल्दी से आंसर करोगे। ये तो आपके रेलवे का क्या है सर, ये आपके रेलवे का टॉप पिक सवाल है। रेलवे कई बार इस सवाल, इस क्वेश्चन को पूछा हुआ है। अरे भाई बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन होता है, जल्दी बताओ निम्नलिखित में से किसमें गतिज ऊर्जा नहीं है? अरे ये सारे क्वेश्चन तो रेलवे के फेवरेट क्वेश्चन हैं। जल्दी जल्दी आंसर करोगे सर, जल्दी जल्दी आंसर करोगे कि निम्नलिखित में से किसमें गतिज ऊर्जा नहीं होती। Which of the following does not have kinetic energy. जल्दी बताओ सर, काइनेटिक एनर्जी गतिज ऊर्जा, नाम से ही clear. B B B B running water. अरे नहीं बच्चे, नहीं नहीं नहीं, देवेंद्र जी गलत हैं सर, आप देवेंद्र जी गलत हैं। बिल्कुल सीएचएसएल में आया था, बिल्कुल सर, बिल्कुल आया था ये सवाल। अरे आप क्यों क्यों परेशान हो रहे हो, सारे क्वेश्चन यहीं से आएंगे। डी पुरुषोत्तम साहू, बिल्कुल सही मेरे बच्चा। ड्रॉन बो, खिंचा हुआ तीर। सर जो खिंचा हुआ तीर होता है इसमें क्या सर गतिज ऊर्जा नहीं है। देखो सर गतिज ऊर्जा मतलब क्या सर, काइनेटिक एनर्जी। सर देखो हिंदी से समझाऊंगा आपको, गतिज ऊर्जा है ना। देखो सर अगर इसको तोड़ा जाए तो इसमें एक वर्ड निकलेगा गति, और गति मतलब आप जानते हो क्या सर, मोशन। मतलब जो ऑब्जेक्ट मोशन में होगा ये क्या होगा सर, गतिज ऊर्जा को रखेगा। देखो सर चली हुई गोली, अगर मैं गोली चला दूं तो सर मान लो ऐसे मैं ठाए कर दूं तो सर यहां से अब गोली निकलेगी बंदूक से तो मूवमेंट में होगी, गति में होगी, गतिज ऊर्जा सर। सर बहता हुआ पानी, सर जो पानी बहेगा सर, सर पानी भी क्या, ये भी गतिज ऊर्जा में ही बहेगा। आप देखोगे सर पानी ऐसे ऐसे बहेगा तो सर ये भी गतिज ऊर्जा में होगा। सर चलता हथौड़ा, अगर सर मैं हथौड़े को मार रहा हूँ, मार रहा हूं सर, तो उसमें भी क्या सर, इसमें भी गतिज ऊर्जा है। देखो सर जैसे मैं समझाऊं, ये मेरे हाथ में मार्कर, मैं अगर इसको खींचा हूं सर, जब तक मेरे हाथ में है ये सर, ये क्या है सर, इसके अंदर ये क्षमता है कि ये गति कर सकता है। और जैसे मैं इसको सर फेंक दूं सर, जैसे ही इसको मैं अपने हाथ से छोड़ूंगा और इसमें सर जो मूवमेंट होगी ये गतिज ऊर्जा कही जाएगी। तो सर जो खींचा हुआ धनुष है इसके अंदर क्षमता है, पोटेंशियल है कि क्या सर इसके अंदर इतनी क्षमता है, पोटेंशियल है कि ये गति कर सकता है, लेकिन ये गति अवस्था में नहीं है, इसमें पोटेंशियल एनर्जी है, इसमें क्या है सर, इसके अंदर क्षमता है कि ये क्या कर सकता है सर, तो गति कर सकता है। बिल्कुल सही जवाब दे रहे हो sir, D D D D D D D, बिल्कुल सर। जो खिंचा हुआ धनुष है इसके अंदर क्या पोटेंशियल एनर्जी है, और अगर छोड़ देंगे उस धनुष को तो उसमें क्या हो जाएगा, काइनेटिक हो जाएगा, उसमें क्या हो जाएगा, वो गतिज ऊर्जा हो जाएगा। बिल्कुल सही जवाब है सर आपका। सर क्या है, हुक का नियम किससे संबंधित है? जल्दी से आंसर करोगे सर कि हुक का नियम किससे संबंधित है, जल्दी बताओ सर। ये क्वेश्चन भी बहुत अच्छा है सर, बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि क्या सर हुक का नियम किससे संबंधित है, जल्दी से आंसर करोगे सर कि हुक का नियम, हुक साहब ने जो नियम दिया था वो किससे संबंधित है, जल्दी बताओगे, जल्दी बताओ सर हुक का नियम किससे संबंधित है, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ बच्चे, हुक का नियम किससे संबंधित है? कहाँ रह गया आप लोग के जवाब? अरे टफ क्वेश्चन पे गायब हो जाते हो। हाँ कहाँ रह गए सारे बच्चे, जल्दी बताएंगे। फोन चार्जर चलिए कहाँ है बच्चे? सी द्रव्य से। ओ भाई पुरुषोत्तम भाई अल्टीमेट, अल्टीमेट पुरुषोत्तम बच्चे एकदम अल्टीमेट जवाब दिया आपने। क्या सर? इलास्टिक से, किससे सर? इलास्टिक से, प्रत्यास्था से किसका नियम संबंधित है सर? हुक का नियम संबंधित है। देखो हुक का नियम होता क्या है, ध्यान देंगे सर। सर हुक का नियम होता क्या है सर? देखो जो इसमें, इसमें सर जो स्ट्रेस या स्ट्रेन आता है सर, यहाँ पे जो सर स्ट्रेस, स्ट्रेस आता है सर, खिंचाव आता है सर, वो क्या यहाँ पे लगे पिंड के हिसाब से, ये पिंड का भार जितना होगा सर, जितना इस पिंड का भार होगा उतना इसमें क्या, इसमें खिंचाव आएगा, स्ट्रेस आएगा, स्ट्रेन आएगा। तो सर ये किससे संबंधित रखता है सर? तो हुक का नियम प्रत्यास्था से। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है सर, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो हुक का नियम किससे रखता है सर? तो हुक का नियम इलास्टिसिटी से, प्रत्यास्था से संबंधित रखता है। बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं बच्चे, जिनका गलत है कोई बात नहीं बच्चे, वो, वो अगले क्वेश्चन में सही हो जाएंगे, कोई बात नहीं बच्चे गलत होता है तो। चलिए ध्यान देंगे, आइए अगले सवाल बढ़ते हैं। अगला सवाल क्या कहता है लो भाई मिलान कर दो, मिलान कर दो सर, इसका मिलान कर दो। कैसे मिलान करोगे जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, मिलान कराते हैं। अरे जल्दी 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 मिलान करेंगे। बी, बच्चे कह रहे हैं बी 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 क्या तीन चार एक दो, प्रकाशवर तीन ना तीन चार एक दो, सही, सही है सही है सही है सही है सही है। आ, तीन चार एक दो या दो एक, नहीं बच्चे तीन चार एक दो या दो एक, बताओ, तीन चार एक दो या दो एक, तीन चार एक दो या तीन चार दो एक, जल्दी इसका आंसर करोगे। देखो सर एक लाइट ईयर प्रकाश वर्ष क्या सर ये होगा, ठीक है, एक पिकोमीटर, ठीक है सर, तो तीन और चार तो ठीक है, तीन चार इसमें भी है और तीन चार इसमें भी है, है ना। एक एंगस्ट्रॉन्ग में क्या होगा सर, एंगस्ट्रॉन्ग में ये होगा और नैनो में ये होगा, तो सर क्या तीन चार दो एक आपका सही आंसर होगा। क्या सर आपका सही आंसर होगा तीन चार दो एक, जो कि आपका क्या ऑप्शन नंबर सी है। अरे बिल्कुल सही जवाब देवेंद्र जी, पप्पू जी, बहुत सही जवाब दे रहे हैं आप लोग। चलिए चलिए पुरुषोत्तम साहू जी भी सही जवाब दे रहे हैं। चलिए आइए अगले सवाल पढ़ते हैं। अगला सवाल क्या कहता है, अगला सवाल क्या कहता है सर, अगला सवाल कहता है डॉब्सन इकाई का प्रयोग किया जाता है। जल्दी बताओ, ये सवाल NTPC में पूछा हुआ सवाल है सर, आपके NTPC और एसएससी के सीजीएल में पूछा हुआ सवाल है ये। जल्दी से इसका आंसर करोगे सर। सर डॉब्सन इकाई का प्रयोग किया जाता है, जो डॉब्सन इकाई होती है इसका प्रयोग किया जाता है, डॉब्सन इकाई का प्रयोग किया जाता है, जल्दी बताएंगे सर। चलिए बच्चे, बच्चे एक बार थोड़ा पिछले क्वेश्चन पे चलेंगे हम, ध्यान देंगे बच्चे। सर दस के घात यहाँ पे माइनस कर लेना, सुनो बच्चों, सर ये दस के घात बारह नहीं, दस के घात माइनस बारह होता है सर। जो पिकोमीटर होता है सर, पिकोमीटर पे दस घात माइनस बारह होता है, बारह नहीं होता, माइनस का बारह होता है, इस बात का आप ध्यान रखोगे, ठीक है। चलिए तो सर क्या है, तो सर डॉब्सन इकाई में क्या मापते हैं सर, तो ओजोन परत की मोटाई sir, measuring the thickness of ozone layer. Ozone के फॉर्मूला आप जानते ही हो सर, ओ थ्री, ओजोन का फार्मूला ओ थ्री होता है सर। तो ओजोन लेयर की मोटाई को मापने के लिए, ओजोन की परत की मोटाई को मापने के लिए किसका प्रयोग करते हैं सर, तो डॉब्सन इकाई का प्रयोग ओजोन की परत की मोटाई को मापने के लिए करते हैं।
जरा मुझे ये बताओ बालक, जरा मुझे ये बताओ कि ओजोन डे किस दिन मनाया जाता है? जल्दी बताओ बच्चे कि ओजोन डे किस दिन मनाया जाता है। जल्दी से ये क्वेश्चन कि ओजोन डे किस दिन मनाया जाता है, और अगले क्वेश्चन पे बढ़ता हूं मैं। अगला क्वेश्चन क्या है सर, आइए ध्यान देते हैं। सर सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। चलिए आइए सुमेलित करते हैं सर, आ जाइए। मानव खोपड़ी, खोपड़ी में कितनी हड्डियां सर? तो मानव की खोपड़ी में उनतीस हड्डियां। खोपड़ी की बात की जाए सर तो खोपड़ी में कौन कौन सा हिस्सा? खोपड़ी, खोपड़ी में अगर बात की जाए तो पहले उसके दो हिस्से होंगे, एक कौन सा? कपाल, स्कल। स्कल में कितनी हड्डियां सर? आठ। जबकि चेहरा है, चेहरे की चौदहवीं का चांद, इसमें कितनी हड्डियां सर? चौदह। खोपड़ी में जुड़ती है सर कान, कान की कितनी सर? छह। और एक और जुड़ती है हॉइड, जिसकी क्या होगी सर? एक। तो सर चौदह आठ बाईस छः अट्ठाईस एक उनतीस, तो आपके खोपड़ी में कितनी हड्डियां होती हैं सर? सोलह सितंबर, बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं बच्चे। तो आपकी खोपड़ी में कुल कितनी हड्डियां? तो आपकी खोपड़ी में उनतीस हड्डियां। स्पाइनल कॉर्ड मेरुदंड में तैंतीस हड्डियां हैं, ध्यान देंगे सर। तैंतीस हड्डियां किसमें होगी? ये बच्चों में तैंतीस होती है, लेकिन वयस्क में इसकी संख्या कितनी होती है सर? वयस्क में इसकी संख्या छब्बीस होती है। वयस्क में इसकी संख्या 26 होती है, जबकि बच्चों में इसकी संख्या कितनी होती है सर? तो 33 होती है। पसलियों सर, पसलियों की संख्या कितनी होती है? तो सर पसलियों की संख्या 24 होती है और स्टर्नम की संख्या एक होती है। तो क्या होगा सर? पहले का तीसरा, सर दूसरे का क्या? दूसरे का चौथा, तीसरे का दूसरा और चौथे का पहला। तो तीन चार दो एक, ऑप्शन नंबर सी, तीन चार दो एक सही जवाब होगा। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब होगा, बिल्कुल सही बच्चे। आइए अगला सवाल क्या है सर? गहरी सांस लेने पर कितने लीटर गैस ग्रहण की जाती है? जल्दी से इसका आंसर करोगे। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है सर कि गहरी सांस लेने पर कौन सी गैस, कितनी गैस ग्रहण की जाती है, कितने लीटर की गैस ग्रहण होती है गहरी सांस लेने पर। जल्दी जल्दी इसका आंसर बताओगे बच्चे कि गहरी सांस लेने पर कित, कितने लीटर गैस ग्रहण की जाती है। जल्दी इसका आंसर करोगे, तो जल्दी से इसका आंसर बताओगे बच्चे। डेढ़।
और कोई ट्राई करे? देवेंद्र जी गलत हैं आप। गहरी सांस लेने पर कौन सी गैस ग्रहण की जाती है? गुड मॉर्निंग सचिन बच्चे, गुड मॉर्निंग। लेट हो आप तो आज काफी, अब तो क्लास भी खत्म होने वाली है। नितिन पोनिया बी। दिव्या जी गलत हैं आप। डियर गलत हैं आप। सी। और चलिए पुरुषोत्तम साहू जी सही जवाब दे रहे हैं 3.5 लीटर। कितने sir? How many litre of gas are consumed on deep breathing? गहरी सांस लेने पर साढ़े तीन लीटर गैस। देखो जैसे मैं क्या करूं, साढ़े तीन लीटर गैस मैंने ले ली। तो ध्यान देंगे सर, गहरी सांस लेने पर साढ़े तीन लीटर गैस ली जाती है। और सर इसमें कंडीशन क्या होता है सर, आप सांस लेते हो तो 78% नाइट्रोजन होता है, 21% क्या होता है सर आपका ऑक्सीजन होता है, और 0.04% क्या होता है सर तो आपका CO2 होता है। ये क्या सर, ये सांस लेने पर होता है। ये क्या होता है सर, तो सांस लेने पर होता है। जबकि सर आप सांस छोड़ते हो, सांस छोड़ने पर क्या होगा सर, ध्यान दोगे सर, सांस छोड़ने पर क्या होगा, तो सांस छोड़ने पर 78% नाइट्रोजन आप छोड़ते हो और कर और सर क्या 16.6% ऑक्सीजन छोड़ते हो आप, और फोर परसेंट, 4.4% आप क्या छोड़ते हो सर, तो आप कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हो। ये क्या सर, सांस छोड़ने पर होता है। सर आप क्या सांस छोड़ते हो तो आप CO2 की मात्रा बढ़ा देते हो और सांस लेते वक्त सर आप क्या ऑक्सीजन की मात्रा ज्यादा रखते हो। ठीक है सर, चलिए वेरी गुड। अधिकांशतः कीट श्वसन करते हैं, जल्दी बताओगे सर, अधिकांशतः कीट श्वसन करते हैं किसके द्वारा? त्वचा के द्वारा, श्वास through the tracheal system, lungs या गिल्स। जल्दी बताओगे सर, चलो बताओ जल्दी से आंसर करोगे सर। ध्यान देंगे बच्चे, आपकी जो क्लासेस हैं रात को 10 बजे होती हैं एक, आपकी साइंस की क्लास जो कि यूट्यूब क्लास है रात को 10 बजे होती है और सुबह 9 बजे होती है। जबकि आपकी सर आपकी ऐप की जो क्लासेस हैं, जो आपकी ऐप की क्लासेस हैं, ऐप की क्लासेस में क्या सर, ऐप की क्लासेस 11 से 12 होंगी। ऐप की क्लासेस 11 से 12 आपकी ऐप की क्लासेस होंगी और रात को 10 बजे और 9 बजे। ये कौन सी क्लास होगी सर? ये आपकी यूट्यूब क्लास होगी। आपकी यूट्यूब क्लास रात को 10, सुबह 9 बजे और आपकी क्लास 11 से 12 बजे। सर इसमें हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को कराएंगे और सर इसमें सर हम रात सुबह 9 बजे हम सर क्या ये हम सर इसमें हम चैप्टर वाइज सीरीज लाने वाले हैं और रात के 10 बजे सर हम क्या इसमें हम मिक्स क्वेश्चन की सीरीज लाने वाले हैं, जिससे सर आपकी पूरी की पूरी प्रिपरेशन क्या हो जाएगी, कवर हो जाएगी। हम इस तरीके से इसको लेकर आएंगे। इसका आंसर करो, थ्रू the skin. अरे क्या क्यों गलत कर रहे हो आप सभी, क्यों आप सभी गलत कर रहे हो? स्किन से लेंगे सांस कैसे सर? स्किन से तो आपके यूनिसेलुलर करते हैं ना। मैं बात किसकी कर रहा हूं? मैं कीट की बात कर रहा हूं, कीट की। किसकी सर? मैं इंसेक्ट की बात कर रहा हूं, जैसे मच्छर की, मक्खी की, इन सब की बात कर रहा हूं। तो कैसे सर होगा? ऐप की प्रोफाइल लिंक दे दीजिएगा सर। बिल्कुल मैं आपको ऐप के लिंक की प्रोफाइल दे दूंगा। Unacademy का आप लर्निंग ऐप इंस्टॉल करोगे सर, वहां से आपको मिल जाएगा। मैं अभी लिंक डलवा दूंगा अभी आपके इसके डिस्क्रिप्शन में, या मैं कमेंट बॉक्स में शेयर कर दूंगा। चलिए ध्यान देंगे सर। तो जो कीट होते हैं ये क्या सर, ये ट्रैकियल सिस्टम किससे सर? ये आपके श्वास नली प्रणाली, ट्रैक, एक मिनट, कीट श्वसन की प्रक्रिया को करते हैं किससे? श्वास नली प्रणाली, फेफड़े। हाँ तो बच्चे क्या ये ट्रैकियल सिस्टम से करते हैं, श्वास नली प्रणाली से करते हैं। इनका ट्रैकिया होता है, ट्रैकियल सिस्टम होता है, जिससे क्या सर ये इस प्रोसेस को करते हैं। ध्यान देंगे सर, डी बी, ध्यान देंगे सर, तो ट्रैकियल सिस्टम से करते हैं। और सर जो कीट होते हैं सर किसमें आते हैं? तो सर कीट आपके ऑर्थोपोडा में आते हैं। आपका एक संघ होता है ऑर्थोपोडा, ऑर्थोपोडा संघ में आपके कीट आते हैं। और ध्यान देंगे सर ये सबसे बड़ा संघ है। क्या है सर? तो ये सबसे बड़ा संघ है। सबसे बड़ा संघ कौन सा है सर? तो सबसे बड़ा संघ ऑर्थोपोडा है और इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा, है ना सर। चलिए आगे बढ़ते हैं।
क्या है सर? एंजाइम क्या है? एंजाइम क्या है सर? तो ध्यान देंगे, एंजाइम एक प्रकार का बायो कैटलिस्ट होता है। क्या होता है सर? एंजाइम एक प्रकार का बायो कैटलिस्ट होता है। ध्यान देंगे सर, एंजाइम्स। तो देखो प्रोटीन, प्रोटीन क्या होते हैं सर? प्रोटीन एक प्रकार का एंजाइम होगा। एंजाइम क्या होते हैं सर? एमिनो एसिड होते हैं। एमिनो एसिड से क्या सर? आपका अमोनिया, अमोनिया से क्या सर? यूरिक एसिड, और यूरिक एसिड से क्या सर? यूरिया। ये सर आपकी पूरी स्टेज होती है प्रोटीन सर। सर प्रोटीन है, enzyme, enzyme, amino acid, amino acid, ammonia, ammonia, uric acid और ये यूरिया। सर ये इस फंक्शन में टूटते रहते हैं। और क्या है सर, ये जैव उत्प्रेरक है जो कि क्या कर देते हैं सर, किसी भी रिएक्शन को बहुत तेज कर देते हैं। चलिए सर अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है सर? मानव तंत्र में निम्नलिखित में से कौन सा एक पाचन एंजाइम नहीं है? जल्दी बताओगे सर, पाचन एंजाइम कौन सा नहीं है? जल्दी से आंसर करोगे सर कि निम्नलिखित में से कौन सा एक पाचन एंजाइम नहीं है? जल्दी बताओगे सर, निम्नलिखित में से कौन सा एक पाचन एंजाइम नहीं है? तो ध्यान देंगे सर, निम्नलिखित में से कौन सा एक पाचन एंजाइम नहीं है सर? ट्रिप्सिन भी एक पाचन एंजाइम है सर, टाइलिन भी है, पेप्सिन भी है, लेकिन सर यहीं पे जो गैस्ट्रीन है सर, आपका गैस्ट्रीन एक पाचन एंजाइम नहीं है सर। पेप्सिन देखो, अब बात करें सर इसमें कौन कौन सा कहां कहां से निकलता है सर। पेप्सिन कहां से निकलेगा? गैस्ट्रिक जूस, जठर रस, जठर रस कहां से निकलता है सर? तो जठर रस आपका निकलता है कहां से? स्टमक से, स्टमक से निकलता है जठर रस, है ना, पेप्सिन। सर ट्रिप्सिन कहां से? सर ट्रिप्सिन आपका निकलेगा कहां से? पैनक्रियास से। जबकि टाइलिन कहां से सर? तो ये सलाइवा से, लार से। ये कहां से? ये निकलेगा आपका अग्नाशय से। अमाशय, स्टमक, अमाशय, अग्नाशय और लार, सलाइवा, इनसे ये सर क्या आपके ये सारे एंजाइम्स निकलते हैं। लेकिन गैस्ट्रिन कोई भी एंजाइम नहीं होता, गैस्ट्रिन किसी प्रकार का कोई एंजाइम नहीं होता। आइए सर अगले सवाल बढ़ते हैं।
अगला सवाल क्या कहता है सर? दांत मुख्य रूप से बने होते हैं। इस सवाल का आंसर करो, आंसर करो इस सवाल का, फिर जानू मैं। जो बच्चा इसका, इस सवाल का सही आंसर करेगा उसे क्या मिलेगा सर? उसे मिलेगा Dairy Milk chocolate. Dairy Milk chocolate दी जाएगी उस बच्चे को जो इसका सही आंसर कर दे। चलो बता दो अब, अब बताओ, अब बताओ इसका आंसर जानू आपको। जल्दी से इसका आंसर करोगे बच्चा लोग, जल्दी जल्दी आंसर करोगे। अरे कहाँ रह गए आप, कहाँ रह गए? जल्दी आंसर करो, जल्दी जल्दी आंसर करो बच्चे, जल्दी जल्दी आंसर करो। एनामल, मुझे पता था, मुझे पता था कि आप इस जाल में फंस जाओगे, मुझे पता था, मुझे पता था बच्चे कि आप इस जाल में फंस जाओगे। I know, I know this that you are going to stuck in this. मुझे पता था कि आप यहाँ पे फंसोगे, इसलिए मैं इस क्वेश्चन को लेके आया था आपके लिए। देवेंद्र जी बताएंगे क्या आंसर होगा? धर्मेंद्र कुमार जी का सही जवाब आ रहा है सर। क्या डेंटाइन, दांत मुख्य रूप के डेंटाइन के बने होते हैं सर। दांतों का सबसे बड़ा और सबसे मुख्य भाग क्या सर? सबसे बड़ा और सबसे मुख्य भाग कौन सा होता है सर? तो सबसे बड़ा और सबसे मुख्य भाग डेंटाइन होता है, जबकि इनेमल की तो क्या होती है सर? परत होती है, जो कि पीएच मान 5.5 से कम होने पर गिरने लगती है, खराब होने लगती है। इनेमल कठोर बनाता है, लेकिन सबसे बड़ा और मुख्य भाग कौन सा होता है सर? डेंटाइन होता है। इनेमल वालों गए है ना। चलिए बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, अरे बच्चों इसलिए तो कह रहा था मैं आपको, है ना। तो क्या सर जो डेंटाइन है वो सबसे बड़ा और मुख्य भाग है, लेकिन जो एनामल है वो तो परत होती है जो दांतों को क्या सर कठोर होती है परत। जी जी परत जी सर जी बिल्कुल। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। बच्चे यार थोड़ा मेरा सेशन वेशन शेयर कर दिया करो, क्या इतने कम बच्चे हो यार, थोड़ा सा एनर्जी से पढ़ाया करें, मजा आया करे, थोड़े से तो हो आप, ठीक है। शाम को तो इससे ज्यादा ही आ जाते हो, अभी तो आप कम हो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या है सर पित्तरस में कौन सा पित्तवर्णक उपस्थित होता है? जल्दी बताओ। Which bile pigment is present in bile juice? जल्दी बताओ पित्तरस में कौन सा पित्तवर्णक मौजूद होता है? पित्तरस भाई बताओ। चलो मैं एक बात बताता हूं आपको, पित्तरस पित्त रस, आप इसका आंसर करोगे सर। पित्तरस का निर्माण, सर इसका निर्माण कहाँ पे होता है सर? तो पित्तरस का निर्माण होता है कहाँ पे? यकृत में। कहाँ पे सर? लिवर में। जबकि पित्तरस का संचय कहाँ पे होता है सर? तो इसका संचय कहाँ पे होता है? तो ध्यान देंगे सर, पित्तरस का संचय पित्ताशय में होता है। पित्तरस का संचय कहाँ पे होगा सर? पित्ताशय में होगा। जबकि पित्तरस का निर्माण कहाँ पे होगा? लिवर में होगा। पित्तरस का निर्माण लिवर में, जबकि इसका संचय कहाँ पे होता है? पित्ताशय में होता है। और पित्तरस को यकृत से पित्ताशय तक ले जाने का कार्य कौन करता है? तो पित्त वाहिनी करती है। कौन करता है सर? तो पित्त वाहिनी इस कार्य को करती है। चलिए इसका आंसर करोगे सर? दोनों, बिल्कुल बिल्कुल सही जवाब दे रहे हो बच्चे, ए और बी दोनों, ये दोनों इसके सही आंसर होंगे, बिलरुबिन और बिलवर्डीन। और बिलरुबिन की वजह से ही कौन सा रोग होता है सर? अगर ये, ये इसका अगर सर क्या ब्रेकेज ज्यादा हो रहा है तो बिलरुबिन की वजह से पीलिया यानी जॉन्डिस रोग होता है। और जॉन्डिस रोग किस अंग को प्रभावित करता है? तो जॉन्डिस रोग, पीलिया रोग किस अंग को प्रभावित करता है? तो यकृत को, लिवर को प्रभावित करने वाला रोग है। कौन सा सर? आपका जॉन्डिस यकृत को प्रभावित करने वाला रोग है। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, सबसे अधिक विषैला उत्सर्जी पदार्थ है। तो आप सभी जानते हो सबसे अत्यधिक क्या सर? अमोनिया। जो अमोनिया है ये सबसे अधिक विषैला उत्सर्जित पदार्थ है। और अमोनिया को यूरिया में कौन चेंज करता है? जल्दी से आंसर करोगे सर। अमोनिया को, अमोनिया को यूरिया में कौन बदलता है? जल्दी बताओगे सर। अमोनिया को यूरिया में कौन चेंज करता है? सबसे अधिक विषैला पदार्थ क्या है सर? अमोनिया सबसे अधिक विषैला पदार्थ है। और बताओगे सर अमोनिया को यूरिया में चेंज करने का कार्य कौन करता है? जल्दी इसका आंसर करोगे कि सर अमोनिया को यूरिया में चेंज करने का कार्य कौन करता है? चलो अगले को सवाल पढ़ते हैं। क्या है सवाल सर? किस वैज्ञानिक ने मानव शरीर में परिसंचरण तंत्र की खोज की थी? चलो इसका भी आंसर आसान है, आसान है इसका आंसर। चलो पहले उसको बताओ भाई, कौन चेंज करता है अमोनिया को यूरिया में? अमोनिया को यूरिया में कौन चेंज करता है? अरे आंसर करो, अमोनिया को यूरिया में कौन चेंज करता है? अरे आपके एग्जाम में पूछा हुआ सवाल है, अमोनिया को यूरिया में कौन चेंज करता है?
तो अमोनिया को यूरिया में चेंज करने वाला तत्व क्या है भाई, कौन सा अंग है? तो अमोनिया को यूरिया में लिवर चेंज करता है, जो आपका यकृत है, यकृत में ही अमोनिया यूरिया में चेंज होता है। याद रखना, लिख लो कहीं इस बात को कि अमोनिया को यूरिया में चेंज करने का कार्य कौन करेगा? आपका लिवर करता है। और लिवर सबसे सबसे बड़ी ग्रंथि और सबसे भारी अंग भी है। सबसे भारी अंग और सबसे बड़ी ग्रंथि लिवर है, और लिवर ही अमोनिया को यूरिया में चेंज करता है। ठीक है देवेंद्र जी, आप गलत हैं यहाँ पे। जो कार्ल लैंडस्टीनर हैं, इन्होंने किसकी खोज की थी? तो इन्होंने ब्लड की खोज की थी। जबकि मैं आपसे क्या पूछ रहा हूं सर, मैं आपसे पूछ रहा हूं ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम, रक्त परिसंचरण तंत्र, जो कि दो प्रकार का होता है, खुला रक्त परिसंचरण तंत्र और बंद रक्त परिसंचरण तंत्र। तो इसकी खोज किसके द्वारा की गई थी? ना ही कार्ल लैंडस्टीनर, ना ही गैब्रियल एंड्यूल, ना ही लिवेनहॉक। सही आंसर होगा विलियम हार्वे। विलियम हार्वे ने क्या किया था सर? रक्त परिसंचरण तंत्र की खोज की थी। रक्त परिसंचरण तंत्र की खोज किसके द्वारा की गई थी? विलियम हार्वे द्वारा। और रक्त परिसंचरण तंत्र दो प्रकार का होता है, एक ओपन होता है और एक क्लोज होता है। एक खुला रक्त परिसंचरण तंत्र और एक बंद प्रकार का रक्त परिसंचरण तंत्र होता है। बंद प्रकार का रक्त परिसंचरण तंत्र और खुले प्रकार का रक्त परिसंचरण तंत्र होता है। देखो जो खुला रक्त परिसंचरण तंत्र होता है ये क्या होता है सर? ये कीटों में होता है, इंसेक्ट में होता है। और जो क्लोज प्रकार का रक्त परिसंचरण तंत्र होता है ये किसमें होता है? ये ह्यूमंस में होता है। इसमें ब्लड किसके कांटेक्ट में होता है? तो ध्यान देंगे सर, आर्टरी और वेन, धमनियां और शिराएं। सर क्लोज प्रकार के रक्त परिसंचरण तंत्र में रक्त धमनियों और शिराओं, किसमें सर? तो धमनी, धमनी और शिरा के संपर्क में होता है। जबकि ओपन में किसमें होता है सर? तो यहाँ पे रक्त ऊतकों के संपर्क में होता है। ये क्या सर? ये कीटों में होगा और ये ह्यूमंस में होता है। ह्यूमन में बंद प्रकार का रक्त परिसंचरण तंत्र होता है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है सर? अगला क्वेश्चन क्या कहता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन होगा अगला। गर्भ निरोधक दवाइयों के रूप में किस हार्मोन की गोलियां खाई जाती हैं? जल्दी आंसर करो इसका, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, आपकी डेली लाइफ से जुड़ा हुआ सवाल है सर, जल्दी से इसका आंसर कर दो कि गर्भ निरोधक दवाइयों के रूप में आ, किस हार्मोन की गोलियां खाई जाती हैं? Which hormone pills are consume as contraceptive medicine. जल्दी बताओगे सर, गर्भ निरोधक दवाइयों के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? चलो जल्दी जल्दी आंसर करोगे। अरे क्वेश्चंस बढ़िया ही रहेंगे। ए सेल्डोस्टेरॉन नहीं, टेस्टोस्टेरोन, अल्डोस्टेरोन, एस्ट्रोजन, कॉर्टिसोल। जल्दी आंसर करो। Devendra, aldosterone, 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 A aldosterone. जल्दी आंसर करोगे इसका, जल्दी जल्दी आंसर करें बच्चे की कौन सी ऐसी हार्मोन्स होते हैं जिसकी दवाइयां गर्भ निरोधक में खाई जाती हैं। जल्दी बताएंगे बच्चे, जल्दी बताएंगे बच्चे, जल्दी बताएंगे बच्चे इसका आंसर। चलिए, तो जिन बच्चों का आंसर आ रहा है क्या सर सेल्डेस्टेरॉन, वो बच-, अरे देवेंद्र भाई, देवेंद्र कैसे नहीं, तुम तो प्रकृति ही बदल रहे हो देवेंद्र, देवेंद्र तुम तो प्रकृति का नियम बदल रहे हो, नहीं होगा ये। ध्यान देंगे सर, इसका सही आंसर होगा option number B, option number B इसका सही आंसर होगा। जो एस्ट्रोजन है बच्चे, एस्ट्रोजन, एस्ट्रोजन का ही प्रयोग करते हैं सर किसमें, तो सर कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स में एस्ट्रोजन का प्रयोग किया जाता है, ना कि टेस्टोस्टेरोन, ना कि सेल्डेस्टेरोन, ना कि कार्टिसोल। सर टेस्टोस्टेरोन तो, तो मेल हार्मोन है ना बच्चे, टेस्टोस्टेरोन कैसे आप कह रहे हो, ये फीमेल्स में इसका क्या प्रयोग? तो सर टेस्टोस्टेरोन मेल हार्मोन है जबकि एस्ट्रोजन फीमेल है, और यहीं से सर आपके क्या, आपके ओवुलेशन की प्रोसेस होती है। तो ओवुलेशन यानी अंडे की फॉर्मेशन नहीं होती अगर आप क्या कंट्रासेप्टिव पिल्स अगर आप खा लेते हो तो क्या एस्ट्रोजन की फॉर्मेशन बंद हो जाती है। ठीक है, चलिए आइए अगले सवाल बढ़ते हैं। कौन सा हार्मोन लड़ो या उड़ो हार्मोन है? बिल्कुल आसान सवाल सर, एड्रेनल हार्मोन। कौन सा सर? एड्रेनल हार्मोन को कहते हैं लड़ो या उड़ो हार्मोन। और इसी हार्मोन को और क्या कहा जाता है? तो इसी हार्मोन को इमरजेंसी हार्मोन भी कहते हैं। कौन सा हार्मोन? तो इमरजेंसी हार्मोन भी इसी हार्मोन को कहा जाता है, एड्रेनलिन हार्मोन को ही इमरजेंसी हार्मोन कहा जाता है। और इसे फाइट एंड फ्लाई हार्मोन, जब भी लड़ने की कंडीशन, गुस्सा करने की, ये सारी कंडीशन होती है, है ना। चलो तो क्या सर, तो जब भी क्या, जब भी लड़ने की या इन सब की कंडीशन होती है तो इसमें इमरजेंसी हार्मोन होते हैं, ठीक है सर। और आपके एड्रेनलिन हार्मोन को इमरजेंसी हार्मोन कहा जाता है। बिल्कुल ये प्रकृति को ही बदल दे रहे हैं, टेस्टोस्टेरोन की दवाई खा रहे हैं किसमें, गर्भ निरोधक में। अरे भगवान भी पछताएगा तुम लोगों को बना के, ठीक है। चलो आ जाओ अगले सवाल पे चलते हैं। आज का आखिरी सवाल, कलाई की हड्डी को किस नाम से जानते हैं? तो कलाई की हड्डी को किस नाम से जानते हैं सर? तो ध्यान देंगे, जो कलाई की हड्डी होती है इसे कार्पल के नाम से जानते हैं, जबकि सर जो पंजा होता है हाथ का इसे मेटाकार्पल कहते हैं। पैर की कलाई जो पैर का आपका होता है उसे टार्सल कहते हैं और पैर के पंजे को मेटाटार्सल कहते हैं। कलाई की हड्डियों की संख्या आठ होती है, पैरों के पंजा जो होता है इसकी पांच होती है, टार्सल की सात होती है और इसकी पांच होती है। ठीक है सर, तो ये आज आपका आज का सेशन रहा और आज की क्लास को यहीं पर रोकते हैं। तब तक के लिए गॉड ब्लेस you all. हमेशा खुश रहें, मुस्कुराते रहें। एक बार सेशन को शेयर कर देंगे, लाइक कर देंगे और क्या सर इस चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। जल्दी जल्दी आप अपने इस सेशन को शेयर करेंगे और फिर शाम को रात को दस बजे जुड़ेंगे, ठीक है।